MPK सागर जिले में हो रही तीन दिवस्य कथा के कारिक्रम में धिरिंद्र सास्त्री की सुरक्षा के साथ पंडाल बेबी सिक्योर्टी के खास इंतिजाम किये गए है आखिरकार क्यों बढ़ाई गई कथाकार धिरेंद्र शास्त्री की सुरक्षा, क्या है एहम बज़र देखते हैं खास रिपोर्ट बागिशवरदाम के आचारिया धिरेंद्र शास्त्री की सुरक्षा बढ़ा दी गई है MPK सागर जिल्ले में हो रही तीन दिवस्य कथा के कारिक्रम में दिरेंदर शास्तरी की सुरक्सा के साथ पंडाल में भे सीक्यूरिटी के खास इंतिजाम किया गया है दोरान इस 1000 से अधिक पुलिस जवानों को तैनात किया जाएगा जिसमें क्विक रिस्पोंस फोर्स को भी सामिल किया गया है बता दे कि कुछ दिन पहले UPK बरली में रहने वाले एक यूवक ने दिरेंदर शास्तरी को जान से मारने की धमकी दी थी अलाकि बाद में धमकी बाद यूवक को गिरफतार कर लिया गया था मगर बिते दिन कोड से उन्हें जमानत मिल गई यूवक के घरवालों ने भी उसके किये पर माफी मांग ली है अब दिरेंदर शास्तरी की सुरक्सा और बढ़ा दी गई है उनके निवास तल से कथा पंडाल तक सुरक्सा ब्यवस्ता चाक चौबंद रहेगी उन्होंने कहा कि बाबा बागेश्वर देश विदेश में सनातन को बढ़ा रहे है इसलिए कुछ लोगों को मिर्ची लग रही है जान से मारने की धमकी देने वाले अनिस अंसारी को कोड़ से जमानत मिल गई है अनिस उपी के बरिली का रहने वाला है उस ने सोसल मीडिया पर दिरेंदर शास्तरी को लेकर आपति जनक टिपणी की थी ब्योरो रिपोर्ट GSTV